गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन पिछले कक्षा में तीसरी लेसन उल्लू की अदालत के बारे में बोली थी। उसमें कौवा, कोयल, भालू, हाथी सभी जानवर हैं, वो अदालत कर रहे हैं। केस है एक पक्षी पर, वो न्याय तीर्मान कर रहे हैं। आज पेज नंबर फिफ्टीन शुरू कर रहे हो बच्चे। बंदर जंगल समिता लेकर आता है। बंदर बंदर मीन्स मंकी किसके साथ हो? सभी जानवरों के साथ आता है। कौन? बंदर जंगल समिता लेकर आता है। कोयल जंगल समिता उठाकर आँसू पोंछने का नाटक करती है। देखिए, कोयल मीन्स नाइटिंगेल। वो नाइटिंगेल क्या करता है? जंगल समिता उठाकर आँसू पोंछने का, देखिए वो नाटक करती है, ड्रामा। कोयल रुआन सी आवाज में, मैं जो भी कहूँगी सच कहूँगी, सच के सिवा कुछ भी नहीं कहूँगी। इस तरह नाटक करते हुए इस वाक्य को बोलती है। उल्लू, अब बताइए आपको क्या करना है? कटघरे में कटे हुए ये कोयल के बारे में उल्लू ने कहते हैं कि अब बताइए आपको क्या कहना है? कटघरे में खड़े हुए बोलो, पूरी बात साफ साफ कहिए, सच्ची बोलना चाहिए। क्या बोल सकेंगे वो सब सच्ची बोलना। किसने कहा? उल्लू ने कोयल से। कोयल, श्रीमान, यह कौवा बहुत खतरनाक है। यह मेरे बच्चों को कभी चोंच से तो कभी पंजों से मारता है, उनकी जान को खतरा है। कोयल ने ये उल्लू से ये बात बोलती है। श्रीमान, श्रीमान का संकेत किसने किससे करता है? कोयल ने करती है किसे? ये श्रीमान, श्रीमान मतलब उल्लू। यह कौवा बहुत खतरनाक है, खतरनाक मतलब डेंजर है। ये मेरे बच्चों को कभी चोंच से तो और कभी पंजों से मारकर बहुत कष्ट दे रही है। उनकी जान को, उनके मतलब मेरे बच्चों के जान को बहुत खतरनाक है, खतरा है। ये खतरनाक से बहुत खतरा है मेरे बच्चों की जान को, जान मतलब प्राण। उल्लू पेंगुइन को इशारा करके आप इनसे सवाल कुछ पूछ सकते हैं।
किसने कहा? उल्लू ने। पेंगुइन इस तरह इशारा करते हुए इससे कुछ सवाल पूछ सकते हैं तो। पेंगुइन, कोयल जी, यह बताइए कि क्या कौवा हमेशा आपके बच्चों को मारता है? किसका प्रश्न है? पेंगुइन का प्रश्न है। किससे? कोयल से। कौवा हमेशा आपके बच्चों को मारता है? कोयल रोते हुए, जी हाँ। रोते हुए उसके सामने हाँ बोलती है वो कोयल। पेंगुइन, क्या आप हमेशा अपने बच्चों को अकेला छोड़ छोड़ देते हैं? किसका प्रश्न है? पेंगुइन का प्रश्न है। किससे करता है प्रश्न पेंगुइन? ये कोयल से। भालू बीच में, इस प्रश्न का मुकदमे से क्या संबंध है? इस प्रश्न का पूछने का संबंध नहीं है। इस तरह भालू उसकी वो रहने वाले लायर ने इस प्रश्न बोलता है। ये प्रश्न का संबंध नहीं है। इस तरह प्रश्न पूछ रहे हो भालू। पेंगुइन, संबंध है श्रीमान। कौवे की ओर रहने वाले पेंगुइन लायर ने बोलता है, संबंध है श्रीमान। आश्चर्य से बोलता है। इस प्रश्न से यह स्पष्ट होता है कि कोयल अपने बच्चों की देखभाल नहीं करती है। इससे ही स्पष्ट होती है कोयल अपने बच्चों की देखभाल नहीं करती है। अच्छा कोयल जी, यह बताइए कि आपका घर कहाँ है? किसने पूछा इस प्रश्न को? पेंगुइन ने। किससे? कोयल से। <clears throat> भालू बीच में, श्रीमान यह प्रश्न तो बिल्कुल असंगत है। उसका प्रश्न है ये। पेंगुइन, असंगत नहीं है श्रीमान, असल में कोयल अपना घर बनाती ही नहीं है। रियल से कोयल उसका घर नहीं बनाती। क्यों कोयल जी? कोयल चुप हो जाती है। कौवा बीच में बोल उठता है। उस प्रश्न से वो साइलेंट हो जाती है। तब ये बोल उठता है, ये मतलब कौवा, कौवा मीन्स क्रो। कौवा, श्रीमान यह कोयल अपने अंडों को चुपचाप से मेरे घोंसले में छोड़ जाती है। उसे जन्म देने वाले अंडों को चुपचाप आकर मेरे घोंसले, घोंसले मीन्स नेस्ट, नेस्ट में छोड़ जाती है। इस तरह है ये कोयल। मैं और मेरी पत्नी इसके अंडे सेते हैं। देखिए, मैं और मेरी पत्नी, मैं मीन्स कौवा, कौवा और उसकी पत्नी दोनों भी मिलकर अंडे सेते हैं। उसको शाख को देखकर उसको पालन पोषण हमें करते हैं। इसके बच्चे पालते हैं। किसके बच्चे? कोयल के बच्चे हमें पालते हैं। और यह इधर उधर घूमती रहती है। देखिए, घर भी नहीं है उसकी। यह कोयल इधर उधर घूमती रहती है, उसकी पालन पोषण हमें कर रही है। किसने कहा? कौवे ने कहा। किससे? वो ये उल्लू से। कोयल, तुम झूठ और मक्कार हो। कौवा, झूठी तुम हो और कामचोर भी। कोयल वो सुनकर बोलती है, तुम झूठ और मक्कार हो। कौवा बोलता है, झूठी तुम हो और कामचोर भी तुम हो। उल्लू, आर्डर आर्डर, कौवे जी यदि आपको कुछ कहना है तो कटघरे में आकर कहिए। किसने कहा? आर्डर करने वाले उल्लू जी ने कहा। कुछ कहना हो तो तुम इधर उधर बैठकर खड़े होकर नहीं बोलना, कटघरे में आकर बोलना चाहिए। कौवा कटघरे में आता है, बंदर जंगल संहिता लेकर आता है। कौवा शपथ लेता है। क्या शपथ लेता है? देखिए, उल्लू अब कहिए आपको क्या कहना है। देखिए इधर उधर खड़े होकर नहीं कहना चाहिए, कटघरे में आकर कहना चाहिए। अब कहिए क्या कहना है तुम्हारा। कौवा, श्रीमान जी यह कोयल धोखेबाज है, चुपके से यह आप अपने अंडे मेरे घोंसले में रख देती है। चुप से आकर उसके ये अंडे को, वो जन्म देने वाले अंडे को हमारे घोंसले में रख देती है। हम इसके अंडे सेते हैं। हम मतलब किसने? कौवे ने। किसकी अंडे सेते हैं? कोयल के अंडे सेते हैं। बच्चे पालते हैं, सेने के बाद पैदा होने वाले बच्चे वो पालते हैं। यह ना तो अपना घोंसला बनाती है और ना ही अपने बच्चे पालती है। घर भी नहीं बनाती है और बच्चे बच्चों को भी नहीं पालती है। ये कोयल हमें पालते हैं उसकी बच्चों को। भालू, वाह कौवे जी अच्छी कहानी बनाई आपने। आपके घोंसले में कोई अपने अंडे रख जाए और आपको पता ना चले। किसका प्रश्न है? कोयल के लायर भालू का प्रश्न है। तुम्हें पता नहीं है तुम्हारे घोंसले में कोई ने आकर अंडे रख के चले गए हैं, आपको पता ना चले। यह प्रश्न पूछता है भालू। किसकी ओर के लायर? वो कोयल की ओर आने वाले लायर है। पेंगुइन कौवे की ओर आने वाले लायर। समझ गए बच्चे? नेक्स्ट पेज नेक्स्ट कक्षा में देखेंगे।